मधुपुर गांव में छोटा सा परिवार रहता था जिसमें रेखा और उसके दो बेटे थे। अपने पति अचानक मृत्यु के बाद घर का सारा भर रेखा पर ही आ गया। दो बेटों की परवरिश और पढ़ाई लिखाई में ही उसका सारा जीवन निकल गया। लेकिन जब उसके बच्चे बड़े हुए तब रेखा को एक बड़ा फैसला लेना था। अरे रेखा बहन, तुम यहाँ आओ, अंदर आओ। क्या हुआ, सब कुछ ठीक है ना? रमेश भैया जी, आप जानते तो हैं ना, मेरे दोनों बच्चों को मुश्किल से पाला है मैंने। अब उनके शहर जाकर कॉलेज पढ़ने का टाइम आ गया है, मगर मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि दोनों बच्चों को आगे पढ़ा सकूं। अगर एक बेटे को नहीं पढ़ाया तो उसके साथ अन्याय होगा, ऐसे में मैं क्या करूं? तुम शांत हो जाओ और ये बताओ कि दोनों में से होशियार कौन है। मेरा हिरेन ज्यादा होशियार है। यूं तो राहुल भी ठीक ठाक पढ़ लेता है, मगर हिरेन पढ़ने में ज्यादा अच्छा है। तो बस फिर राहुल दोनों में से बड़ा है और होशियार भी। तुम उसे शहर पढ़ने के लिए भेजो और हिरेन को अपने पास ही रखो। मेरे जान पहचान में एक हलवाई के यहाँ नौकरी खाली है, मैं उसे वहीं पर लगवा दूंगा। श्रीधर की बात सुनकर रेखा को तसल्ली मिलती है। वो हिरेन को बाहर पढ़ने के लिए भेजती है और राहुल को सुंदर लाल हलवाई के यहाँ नौकरी करने के लिए लगा देती है। राहुल को न पढ़ पाने का अफसोस तो बहुत था, मगर अपनी घर की हालात भली भांति जनता था, इसीलिए उसने आगे पढ़ने की बिल्कुल भी जिद नहीं की। दिन ऐसे ही बीतता रहा और तीन साल बाद हिरेन को एक बड़े फूड चैन में जूनियर मैनेजर की नौकरी मिल जाती है। माँ, ये लो मिठाई खाओ, मेरी प्लेसमेंट एक बड़ी फूड चैन में मैनेजर के लिए हो गई है। थोड़े महीनों में हिरेन की प्रमोशन जूनियर से सीनियर मैनेजर में हो जाती है और वो राहुल और रेखा को शहर ले जाता है। माँ, कल मेरे बॉस डिनर के लिए आ रहे हैं। जब मैंने उन्हें बताया कि मैं अपने पूरे परिवार को यहाँ ले आया हूँ तो वह बहुत खुश हुए। अरे वह तो बुला ले उन्हें, आखिर हम भी तो मिले तेरे बॉस को। मगर माँ, तुम तो हो तो खाना कौन बनाएगा? तुम चिंता मत करो भैया, जब तुम पढ़ रहे थे मैंने सुंदर लाल हलवाई के यहाँ बहुत काम सीख लिया है। तुम देखना ऐसे खाना बनाऊंगा कि खाने के साथ उंगलियां भी चाट कर जाएंगे। मगर एक बात का ख्याल रखना, राहुल बोस पांच स्टार होटल के मालिक है, खाना उसी के हिसाब से होनी चाहिए। आप ये सब बातों की जरा भी टेंशन न लो भैया, बस काम पे ध्यान दो।
देखना खाना खाते ही आपकी डबल प्रमोशन पक्की। कहते ही सब खिलखिला उठे। अगले दिन राहुल खूब मन लगाकर बहुत सारे स्वादिष्ट व्यंजन बनता है। भैया लगता है आपके बॉस आ गए हैं, मैं दरवाजा खोलता हूँ। नहीं नहीं तू रहने दे, बॉस क्या सोचेंगे कि कैसे कपड़े पहने हैं इसके भाई ने, मैं खोलता हूँ दरवाजा। और सुन तू अंदर ही रहना, ज्यादा बाहर निकलने की जरूरत नहीं है। राहुल ये सुनकर बहुत उदास हो जाता है और बिना कुछ कहे अंदर जाकर डाइनिंग टेबल सजाने लगता है। आइए सर आइए, good morning Rahul. Good morning sir. वह राहुल तुम्हारा घर तो बहुत सुंदर है, तुम्हारी माँ और भाई कहाँ है? मैं अभी मिलवाता हूँ सर। माँ ओ माँ, बॉस आए हैं। नमस्ते भाई साहब, कैसे हैं आप? यहाँ हिरेन उसके बॉस और उसकी माँ एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं और वह राहुल खाने की तैयारी में लगा था। थोड़ी देर बाद वो सब डाइनिंग टेबल पर डिनर करने आए। टेबल को सजा हुआ देख राहुल का बॉस बहुत खुश होता है। एक साइड फोर्क, दूसरी साइड चाकू और चम्मच, टिश्यू, टेबल क्लॉथ सब कुछ एकदम परफेक्ट था। आई होप यू लिखे थे फूड सर। ये तो बहुत बढ़िया था, किसने बनाया है? जी मेरे छोटे बेटे राहुल ने। अरे हिरेन, राहुल घर पे ही है, अब तक तूने मिलवाया नहीं मुझे उससे। वो सर खाना बनाने में बिजी था इसीलिए। राहुल बेटा इधर तो आ जरा। राहुल हिचकिचाता हुआ बाहर आता है। वाह बेटा, खूब बढ़िया खाना बनाया है तुमने तो, कहीं से कुकिंग का कोर्स किया है क्या? अरे नहीं सर, ये तो हमारे गांव में एक छोटे हलवाई के यहाँ नौकर था, इसलिए थोड़ा बहुत बना लेता है। अपने भाई के मुंह से ये सुनकर राहुल फिर से दुखी हो जाता है और खाना खाने के लिए बैठ जाता है। जाने से पहले राहुल के बॉस हिरेन को एक ऑफर देते हैं। खाना खा के मजा आ गया, नहीं खाना बल्कि टेबल डेकोरेशन का भी पूरा ख्याल रखा था राहुल ने। सुनीता जी अगर आप बुरा न माने तो एक बात कहना चाहूंगा, आपका बेटा बहुत टैलेंटेड है, हमें एक नए शेफ की जरूरत है। राहुल वह हेड शेफ की नौकरी करना पसंद करेगा। मगर सर राहुल ने कोई फॉर्मल डिग्री नहीं ली है इसमें तो, ये तो ऐसे ही बस थोड़ा बहुत कर लेता है। वो थी टेंशन नहीं है हिरेन, बस स्वाद एक नंबर चाहिए और कुछ नहीं। राहुल कल तुम हिरेन के साथ ऑफिस आ जाना और वहीं पे एक डिश बना के खिला देना। ये सुनकर राहुल तो बहुत खुश होता है, मगर हिरेन को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आती।
अगले दिन राहुल वह पहुंचकर अपनी डिश बनाने लगता है। ये लीजिए सर, दाल बाटी चूरमा। वाह वाह खूब, क्या बढ़िया डिश है, इसमें जो पुदीना का फ्लावर है मुझे बहुत ही पसंद आया। क्या आपको अच्छी लगी सर, क्या मैं चख सकता हूँ? हिरेन ने हिचकिचाते हुए पूछा। अरे ये तो बहुत अच्छी है। तो फिर क्यों चौंक गया ना? सर ने गुस्से से हिरेन की ओर देखा। क्या हुआ सर, मैं कुछ समझा नहीं। अब तुम इसे खुद बताओ या मैं बताऊं? वो राहुल, मैंने इस रेस्टोरेंट के शेफ को तुम्हारी डिश में नमक मिर्ची डालने के लिए कहा था ताकि तुम्हें यहाँ नौकरी न मिले। क्या? राहुल ये सुन के चौंक जाता है। है हिरेन को फोन में ये बात करते हुए रेखा बहन ने सुन लिया और मुझे पहले ही इन्फॉर्म कर दिया। इससे पहले कि वह शेफ कुछ कर पाता मैंने उसे काम से निकल दिया। मगर भैया ऐसा क्यों किया आपने? राहुल दोहक भरे आंखों से हिरेन को पूछता है। मैं नहीं चाहता था कि तुझे भी मेरे जितना पैसा और लाइफस्टाइल मिले, मैं चाहता था कि तू ऐसे ही मेरे टुकड़ों पर पले। You are fired Hiren. नहीं सर, ऐसा मत करिए, मेरा भाई दिल का बुरा नहीं है, आप उसे नौकरी से मत निकालिए। देखा हिरेन, तूने क्या कुछ किया, मगर फिर भी राहुल तुमसे कितना प्यार करता है। मुझे माफ सर, तुम भी सको तो मुझे माफ कर दो। हिरेन को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वो दोनों हंसी खुशी रहने लगते हैं। इस तरह की और मजेदार कहानियां सुनने के लिए हमारे YouTube channel Atul Purohit story को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करें। हमारी हमेशा यही कोशिश रहती है कि हम आपके लिए दिल छू लेने वाली कहानियां लाते रहें।